अस्सलाम वालेकुम। आज हम बनाएंगे mutton bhuna gosht, जो कि बहुत ही Simple recipe है और इसे मैंने एकदम Basic Ingredients से ही बनाई है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। पहले मैंने एक पैन को गरम कर लिया और फिर 80 ml यानी हाफ कप तेल मैंने ऐड कर दिया। तो तेल थोड़ा सा गर्म होते ही मैंने यहाँ पर दो तेज़पत्ता और साथ में तीन से चार MEDIUM SIZE प्याज को मैंने बहुत ही फाइनली स्लाइस करके डाला है। और प्याज को हम हाई फ्लेम में भूनेंगे जब तक ना प्याज में डार्क ब्राउन कलर आ जाए। चार से पाँच मिनट टाइम लग सकता है ऐसे डार्क ब्राउन कलर आने में। देखिए ऐसे कलर आना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। प्याज को काला नहीं बनाना है, बस इस तरह सा ब्राउन कलर चाहिए हमें। और फिर हम इसमें ऐड करेंगे mutton. मैंने यहाँ पर 500 ग्राम mutton ले लिया है और mutton को फिर प्याज के साथ हम भूनेंगे। हाई फ्लेम में ही भूनेंगे, लो फ्लेम में भूनेंगे तो बहुत ज़्यादा टाइम लग सकता है, क्योंकि mutton से जो है बहुत ज़्यादा पानी रिलीज़ होता है। तो mutton को हम प्याज के साथ तब तक भूनेंगे जब तक ना mutton से पूरा पानी रिलीज़ हो जाए और वो पानी भी पूरा ड्राई हो जाए तब तक। और भूनते हुए mutton का कलर थोड़ा सा डार्क भी हो जाएगा। देखिए जब mutton का कलर थोड़ा सा डार्क हो जाए और इसके अंदर का पानी बिल्कुल ड्राई हो जाए तब हम मसाला ऐड करेंगे। तो गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और अभी इसमें मसाला ऐड करना है। तो पहले मैंने यहाँ पर एक टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, साथ में एक टेबलस्पून लाल मिर्च का पाउडर, हाफ टेबलस्पून हल्दी पाउडर, एक टेबलस्पून धनिया पाउडर, हाफ टेबलस्पून जीरा पाउडर, इन सबको डाल के फिर हम मसाला के साथ mutton को भूनेंगे लो फ्लेम में दो से तीन मिनट के लिए। लो फ्लेम में भूनना है क्योंकि इसके अंदर अभी कोई पानी नहीं है। हाई फ्लेम में पकाएंगे तो mutton नीचे से लग सकता है। तो लो फ्लेम में दो से तीन मिनट भूनने के बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पर एक कप पानी ऐड कर दिया है। चिकन की कंपैरिजन में mutton में थोड़ा सा INGREDIENTS यानी तेल, प्याज या फिर मसाला की इस्तेमाल ज़्यादा किया जाता है। अभी लास्ट में हम इसमें ऐड कर रहे हैं नमक स्वाद के अनुसार, और फिर नमक को भी इसके साथ मिला लेंगे। जो कि bhuna gosht है तो जितनी अच्छी आप इसे भूनोगी उतना ही टेस्टी बनेगी आपकी mutton और उतना ही डार्क कलर आएगा इसमें। तो अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसे कवर करके लो फ्लेम में छोड़ देंगे दस मिनट के लिए और बीच में एक से दो बार चला लेंगे ताकि mutton नीचे से लग ना जाए। और दस मिनट के बाद देखिए जो पानी मैंने डाला था वो बिल्कुल ड्राई हो गए और mutton भी अच्छी तरह से भून गए और इसकी कलर जो है पहले से थोड़ा सा डार्क भी हो गए।
तो अभी हम इसमें फिर से एक कप पानी ऐड कर देंगे। एक साथ में ज़्यादा पानी ऐड नहीं करना है हमें, ऐसे एक कप करके पानी ऐड करना है और कवर करके लो फ्लेम में पकाएंगे हम इसे। और फिर से कवर कर देंगे और लो फ्लेम में 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे, या तो फिर जब तक ना इसकी पानी ड्राई हो जाए। और 10 मिनट के बाद देखिए इसके अंदर की पानी बिल्कुल ड्राई हो गए और पहले से भी ये थोड़ा सा और डार्क हो गए और बहुत अच्छी तरह से भून गए। अभी mutton हमारा ऑलमोस्ट 70% पक भी गए हैं। तो लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे 2 कप पानी और फिर हम इसमें ऐड करेंगे लास्ट में GARAM MASALA हाफ टी स्पून के आसपास। और फिर इसे भी अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम फिर से इसे लो फ्लेम में कवर करके ही पकाएंगे 10 से 15 मिनट के लिए। और 15 मिनट के बाद देखिए हमारा यहाँ पर mutton जो है बिल्कुल रेडी है। हमें इतना ही ग्रेवी चाहिए था, इससे ज़्यादा नहीं। और ये bhuna gosht में बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं रहती है। देखिए बिल्कुल परफेक्ट कंसिस्टेंसी लग रही है। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लजीज बनी है। और हमारा mutton जो है यहाँ पर एकदम सॉफ्ट भी हो गए। mutton को पकाते हुए मुझे यहाँ पर 1 घंटा हो गए, क्योंकि मैंने लो फ्लेम में ही पकाया इसलिए थोड़ा सा टाइम ले लिया। और लो फ्लेम में ही इसका टेस्ट जो है वो बेस्ट आता है। तो आप भी कोशिश करें, अगर टाइम हो तो इसे लो फ्लेम में ही पकाएं। और अगर इस स्टेज पर भी आपकी mutton ठीक से गली नहीं है तो फिर से इसे 1 कप पानी ऐड करके 10 मिनट के लिए लो फ्लेम में छोड़ देना है। और अभी हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे 5 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे। और 5 मिनट के बाद देखिए कितना अच्छी, कितनी लजीज बनी है, बहुत ही टेस्टी बनती है। बहुत Basic Ingredients से हमने बनाया, फिर भी इसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छी है। तो आप इसे रोटी, पराठा, नान या तो फिर प्लेन राइस, पुलाव किसी के साथ सर्व कर सकते हो। और आज की रेसिपी अगर आपको अच्छी लगी तो मेरी वीडियो के नीचे एक लाइक बटन पे क्लिक करें और मेरी चैनल को भी सब्सक्राइब करें।